Hostel warden में बाल मनोविज्ञान से है ना आपके दस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। बाल मनोविज्ञान से आपका दस नंबर पूछा जाएगा। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आने वाले एग्जाम Hostel warden में काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए जल्दी से देखते हैं यहाँ पर वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया या पहली बार आए हैं तो चैनल को जल्दी से subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं Hostel warden में दस नंबर के प्रश्न पूछा जा रहा है नए पैटर्न के हिसाब से बाल मनोविज्ञान से। तो तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर वीडियो को लाइक और subscribe कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार, ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसके अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्किनर, है ना। कौन से मनोवैज्ञानिक के अनुसार? तो स्किनर के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है। बाल्यावस्था होती है, जो बाल्यावस्था का जो काल होता है आपका पाँच वर्ष, बारह वर्ष, इक्कीस वर्ष है, इनमें से कोई नहीं। तो बाल्यावस्था का जो काल होता है आपका बारह वर्ष का होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, व्यक्तित्व विकास की अवस्था है। जो आपका व्यक्तित्व विकास की जो अवस्था है अधिगम एवं बुद्धि, ठीक है, अधिगम एवं बुद्धि, ये आपके शिक्षक भर्ती के लिए भी महत्वपूर्ण है। और साथ ही Hostel warden में दस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है बाल मनोविज्ञान से, उसमें हम तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए विकास में बुद्धि से तात्पर्य होता है, जो विकास होता है हमारा बुद्धि, उसका तात्पर्य क्या होता है, बुद्धि का मतलब होता क्या है? तो ज्ञान में वृद्धि, संवेग में वृद्धि या वजन में वृद्धि या आकार, सोच, समझ और कौशल में वृद्धि। तो विकास का मतलब होता है, बुद्धि का मतलब होता है आकार, सोच, समझ और कौशल में वृद्धि। तो आपका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। छात्रावास अधीक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप कंटिन्यू कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप नहीं करना है। पहली बार आए हैं तो चैनल को एक बार लाइक करके चले जाइएगा। परिपक्वता का संबंध होता है, परिपक्व मतलब होता है विकास, बुद्धि, सृजनात्मक या रुचि। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा विकास, ठीक है। क्या आ जाएगा आपका? विकास। देखिए Hostel warden में आपका कंप्यूटर का पचास नंबर का प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें आपको पच्चीस नंबर लाना अनिवार्य रहता है, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर Hostel warden में दस नंबर का syllabus है आपका बाल मनोविज्ञान से, ठीक है, बाल मनोविज्ञान से। तो ये हम आज टोटल तीस प्रश्न देखेंगे, ठीक है। तनाव और क्रोध की अवस्था कौन सी है? चलिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा। तनाव और क्रोध की अवस्था कौन सी है? शैशव अवस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या वृद्धावस्था। देखिए जो सबसे तनाव होता है, गुस्सा आता है बहुत ज़्यादा, तो ये कौन सा है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। आंसर ए बी, सी या डी। ठीक है, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं labour inspector, hostel warden, SI mains, साथ ही बहुत सारे एग्जाम है, शिक्षक भर्ती, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से जाइएगा, वीडियो को लाइक करके रख लीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। बिल्कुल आंसर इसका हो जाएगा आपका किशोरावस्था। ठीक है, उसमें बहुत ही ज़्यादा गुस्सा और तनाव के कारण होता है। बालक का विकास परिणाम है, बालक का जो विकास होता है परिणाम होता है कौन सा है? आंसर ए वंशानुक्रम, आंसर बी वातावरण, आंसर सी वंशानुगण क्रम, वातावरण की अंतःक्रिया, या फिर आंसर डी आर्थिक कारकों का विकास। तो बालक का जो विकास परिणाम होता है आपका वंशानुक्रम के हिसाब आपका अंतःक्रिया होता है, आंसर सी हो जाएगा। एक बच्चे की मानसिक आयु, मान लीजिएगा एक बच्चे हैं उसकी मानसिक आयु 12 वर्ष एवं वास्तविक आयु 10 वर्ष है, तो उसकी बुद्धि क्या होगी? 110 या 100 या 120 या 83। तो मान लीजिए एक बच्चे हैं उसकी मानसिक आयु 12 वर्ष है, वास्तविक आयु 10 वर्ष है, तो उसकी बुद्धिता क्या होगी? तो इसका आंसर 120 हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका शारीरिक विकास का क्षेत्र है। जो आपका शारीरिक विकास है उसका क्षेत्र कौन सा है, मतलब एरिया कौन सा है पूछा गया, उसका एरिया कौन सा है शारीरिक विकास का। तो स्नायुक्त मंडल, स्मृति या अभिप्रेरणा या समायोजन, तो इसका आंसर ए हो जाएगा आपका स्नायु मंडल। Good, very good. Shyam पट्ट लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या चीज़ है? मान लीजिएगा श्याम पट्ट मतलब लिख रहे हैं तो सबसे महत्वपूर्ण क्या चीज़? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्टता, या बड़े अक्षरों में लिखना या छोटे अक्षरों में लिखना। जैसे श्याम पट्टी है, जैसे कि आप समझ जाते हैं ब्लैक बोर्ड है ना, तो ब्लैक बोर्ड में आप जैसे कुछ भी लिख रहे हैं तो क्या महत्वपूर्ण होना चाहिए? अच्छी लिखावट होनी चाहिए, या फिर लेखन में स्पष्टता होनी चाहिए, या बड़े अक्षरों में लिखना या छोटे अक्षरों में लिखना। आप लोग कमेंट करके फटाफट बताइएगा क्या आएगा इसका आंसर, ए, बी, सी या डी। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। बिल्कुल सही आंसर दिया है बच्चों ने, वेरी गुड। इसका आंसर आपका हो जाएगा कि अच्छी लिखावट होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, ना कि बड़ा ना छोटा, आपको समझ में आना चाहिए कि सामने वाला क्या लिख रहा है। ठीक है, तो शरीर के आकार में बुद्धि होती है क्योंकि शारीरिक और गंतव्य का विकास, संवेगात्मक का विकास, संज्ञात्मक का विकास या नैतिकता का विकास। देखिए बाल मनोविज्ञान के क्वेश्चन हम आप सभी के लिए क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं, टोटल तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को वॉच कीजिएगा और अंतिम तक देखिएगा। ठीक है, वीडियो को अंतिम तक जरूर देखिए, ऐसे ही आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर बिल्कुल कमेंट ना करें ना, फालतू का मुझे अच्छा नहीं लगता। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शारीरिक और गंतव्य का विकास। जो शरीर के आकार में वृद्धि होती है आपका, वो आ जाएगा शारीरिक और गंतव्य का विकास।
मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो मानसिक विकास जो है आपका उसको प्रभावित करने वाला कारक कौन से हैं? तो आपका ए वंशानुक्रम, ऑप्शन बी परिवार का वातावरण, ऑप्शन सी परिवार की सामाजिक स्थिति, या फिर उपरोक्त डी सभी। तो बिल्कुल सही है, इसका आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि वंशानुक्रम के कारण भी मानसिक विकास होता है। प्रभावित करने वाला जो कारक हैं परिवार का जो वातावरण है, परिवार की सामाजिक स्थिति कैसी है उस पर निर्भर करता है, ठीक है। चलिए, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है। तो देखिए जो पियाजे के अनुसार बताया गया जो संज्ञानात्मक विकास है आपका वो संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है, तो जन्म से दो वर्ष तक, ऑप्शन बी है दो से सात वर्ष, ऑप्शन सी है सात से ग्यारह, या ऑप्शन डी है ग्यारह से सोलह। तो देखिए पियाजे के अनुसार जो विकास होता है आपका जन्म से जीरो से दो वर्ष, ठीक है, कितना? दो वर्ष, यानी बिल्कुल सही है, जन्म से दो वर्ष तक। अब निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? लड़के के अधिक उम्र बुद्धिमान होते हैं, बिल्कुल गलत। कथन सत्य पूछा गया था। लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती है, बिल्कुल गलत। बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है, यह आपका कथन सत्य है, इसका कोई नहीं है। सामान्यतः लड़के के अधिक बुद्धिमान होते हैं, ये आपका आंसर सी होगा, इसका आंसर सी। परामर्श का उद्देश्य क्या है? परामर्श, परामर्श का मतलब आज्ञा। तो चलिए बच्चों को समझना, बच्चों की कामयाबी का कारण पता करना, बच्चों को समायोजन सहायता करना, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर ए, बी, सी और डी हो जाएगा। शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य क्या संबंध होना चाहिए? मान लीजिए कोई शिक्षक है जो आपको पढ़ा रहा है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए मेरा ही उदाहरण लीजिएगा कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो आपके और मेरे बीच में क्या संबंध होना चाहिए, है ना। तो शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में क्या संबंध होना चाहिए? जैसे कि मैं आपको उदाहरण ले लेता हूँ, मैं आप टीचर हूँ, ठीक है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप एक विद्यार्थी हो, तो आपको और मेरा में क्या संबंध होना चाहिए? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या संबंध होना चाहिए। तो स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का या सभी? तो वेरी गुड, इसका आंसर सभी ने सही दिया है, सभी आएगा इसका आंसर, ठीक है, सही है सभी का। स्नेह का प्यार भरा, विश्वास, सम्मान, ये सबसे बड़ी है शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में होना। अब देखिए बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या है? तो मान लीजिए बच्चों में जो नैतिकता है उसकी स्थापना के लिए सर्वोच्च मार्ग क्या है? तो उसके आंसर ए, उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ाना, या शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार कराना, या उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करवाना, या उन्हें प्रातः यानी कि सुबहकालीन सभा में उपदेश देना, उप देना या उपदेश देना, जो भी है, है ना। तो बच्चों में सबसे बड़ी ये है कि नैतिकता, नैतिकता मतलब होता है आदर्श, ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है, आदर्श, ठीक है। तो आदर्श से आप क्या समझते हैं? तो शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना, ये सबसे बड़ी बात है, यानी कि शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में ये सब व्यवहार जरूरी है। शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण यानी कि योगदान था, किसका विकास था? तो एक किंडर गार्डन का था, किंडर, ठीक है, किंडर गार्डन का था, किंडर गार्डन का था। आंसर आ जाएगा आपका सी। एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थी के मध्य क्या बढ़ावा देता है? भावना, स्नेह, है ना, स्नेह, भावना। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन कौन सा है। तो एक अच्छा अध्यापक और विद्यार्थी के बीच में क्या बढ़ा रहे? प्रतियोगिता की भावना गलत, सहयोग की भावना ये बिल्कुल सही है, प्रतिद्वंदिता का भावना ये गलत, ये भी गलत है, ये भी गलत, सहयोग की भावना यानी कि हेल्प करना चाहिए, तटस्थ की भावना ये भी गलत है। तो आपका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, वीडियो कैसा लग रहा है आपको आप कमेंट करके बताइएगा। ऐसी और भी वीडियो पाना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सबसे पहले अपना नाम, सबसे पहले अपना नाम बताइएगा कि आप किस सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हैं। ठीक है, शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है? बच्चों को सर्वांगीण विकास करना। तो ऑप्शन यहाँ पर भी हो गया है ना। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर राष्ट्रीय प्राचार्य की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में खाली स्थान और खाली स्थान, तो इसका मतलब होता है सक्रिय और सामाजिक, है ना। जो 2005 के अनुसार अब बताया गया है तो इसका होता है सक्रिय व सामाजिक, ठीक है, यहाँ क्लियर हुआ सामाजिक, बिल्कुल यहाँ पर क्लियर ना, ठीक, सक्रिय और सामाजिक। कमेंट ना करें, यहाँ पर बिल्कुल तैयारी करें। वंशानुक्रम और यहाँ की विशिष्ट अनुक्रम, तो यहाँ पर पर्यावरण ले लेते हैं, यहाँ पर वंशानुक्रम लेते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा ए। ठीक, भारत सरकार की कंप्यूटर पर आधारित अधिक्रम प्रक्रिया के माध्यम से छात्रों को सिखाने के लिए आईटी स्कूल में योजना वर्ष कौन सा शुरू किया है? 2004 में शुरू किया गया। कब किया गया? 2004 में। तो 6 से 14 वर्ष के बीच, मान लीजिएगा 6 से 14 वर्ष के बीच के आयु के बच्चों को एक मौलिक अधिकार के रूप में मुफ्त अनिवार्य शिक्षा देने के उद्देश्य सर्व शिक्षा अभियान वर्ष कौन से शुरू में किया गया? आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछता है, चाहे आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो तो आपका बिल्कुल देखिए जो शिक्षक भर्ती की तैयारी में बाल विकास से क्लास कर चुके हैं, बाल विकास आप, आप लोग पढ़ चुके होंगे तो Hostel warden में आपका 10 नंबर कहीं नहीं जाएगा, मतलब ऐसे ही आप लोग बना लोगे। ठीक है, तो जो नए हैं अगर छात्रावास अधीक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए नया पैटर्न है। तो हमारा क्लास 1 स्टार्ट हुआ है, पहला क्लास है आज, है ना, आज हमारा पहला क्लास है।
डेली हम आपको कराएंगे टोटल, जब तक आपको क्लियर नहीं हो जाता बाल मनोविज्ञान से कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, मैं आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूं। अगर आप लोग तैयारी करना ही चाहते हैं तो मैं वही कह रहा हूं, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि ऐसे ही प्रश्न आपके दोस्त या मित्र को पहुंच सके। ठीक है, वीडियो कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बताइएगा, है ना। अच्छा लगता है तो यहाँ पर बिल्कुल अपना नाम लिखिएगा और साथ ही वीडियो पसंद आता है करके जितने भी देखिए इस वीडियो पर जितना ज़्यादा लाइक आएगा उतना ज़्यादा आपको मैं वीडियो लाने की प्रयास करूँगा। ठीक है, देखो मैं यहाँ पर इसीलिए वीडियो लाया हूँ, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो और ऐसी ही वीडियो लाऊंगा और आप सभी के लिए ऐसे ही वीडियो लाऊंगा। ठीक है, ऐसी और वीडियो लाऊंगा, आपको वीडियो अच्छा लगता है तब। ठीक है, वीडियो अगर अच्छा लगता है, पसंद आता है, मैं और वीडियो लाऊंगा पार्ट टू लेकर। ये आपका पार्ट वन वीडियो है, पार्ट वन वीडियो में अगर अच्छा खासा लाइक कमेंट वगैरह आ जाता है ना, मैं और भी लाऊंगा। चलिए अब देखते हैं परिभाषाएं से प्रश्न देखेंगे। तो देखिए इस तरी में गुणवत्तापूर्ण शिक्षक शिक्षक के लिए पाठ्यक्रम ढांचा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा कौन से डॉट में निकाला गया था? तो आप सभी को मालूम होगा उन्नीस सौ अंठानवे में ये शिक्षक के लिए पाठ्यक्रम का ढांचा अध्यापक के लिए परिषद द्वारा निकाला गया था। ठीक है, भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा, याद रखिएगा भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 में लागू किया गया था, जो आपके आंसर डी में दिख रहा है। ठीक है, चलिए अब निम्न में से कौन सा महत्वपूर्ण प्रभाव शिक्षक की प्रभावकारिता पर निर्भर करती है? तो इसका आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा आंसर। ए विद्यालय की संरचना, ऑप्शन बी शिक्षक को विषय की समझ, या ऑप्शन सी शिक्षक की योग्यता, या ऑप्शन डी शिक्षक की लिखावट। तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षक की विषय में समझ, ऑप्शन बी। जितने लोगों का आया है वेरी गुड। शिक्षक निम्नलिखित के लिए शिक्षण संबंधी सहायता सामग्री का उपयोग करते हैं। तो इसका answer A B C D कौन सा होगा आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताइएगा। वीडियो आप लोग को ऐसा लग रहा है एक बार फिर से मैं आप लोगों को पूछ रहा हूँ, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो दोबारा मैं वीडियो लाने का प्रयास करूँगा। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिए ना, इतना मेहनत से हम इसको पूरा सिलेक्ट पीडीएफ के तौर पर हम लाए हैं, जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा, बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको।
तो उनतीसवां प्रश्न है, यदि बुलाए जाने पर कुछ छात्रों के माता-पिता या अभिभावक के आकार से शिक्षक नहीं मिलते तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? हैं, मान लीजिएगा हम टीचर हैं, हम आपके माता-पिता को बुला रहे हैं, अगर वो कुछ काम में बिजी वगैरह है तो क्या करेंगे, हम खुद जाकर उससे मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन ए माता-पिता को लिखना चाहिए, गलत। ऑप्शन बी जाकर उनसे मिलना चाहिए, बिल्कुल सही है, तो आपका आंसर भी हो जाएगा। वैसे छात्रों को दंडित करना चाहिए, गलत। कैसे दंडित करेंगे भाई, हैं, अनदेखा कर देंगे क्या? नहीं करेंगे। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, है ना। समूह में सहभागिता द्वारा सीखने के अभ्यासों को क्या कहा जाता है? प्रोत्साहित किया जाना, आंसर सी। चलिए आप लोग इसका आंसर फटाफट से कमेंट करके स्टार्ट कीजिएगा, इसका आंसर बताइएगा। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। ये आपका क्लास वन था, यानी कि पार्ट वन था। पार्ट टू वीडियो का लाएंगे, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करके बताओ मैं पार्ट टू वीडियो लेकर आऊँ या नहीं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। पार्ट वन वीडियो में आपको ला दिया हूँ बाल मनोविज्ञान, शिक्षक विभाग और Hostel warden में दस नंबर के प्रश्न और उसमें बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। आप लोग बताइएगा कमेंट करके हम पार्ट वन वीडियो आपको कैसा लगा। अगर पार्ट टू वीडियो चाहिए तो कमेंट करके लिखिएगा नीचे में कि सर आपका वीडियो बहुत ही अच्छा लगा है, तो आप पार्ट वीडियो टू लेकर ज़रूर आइएगा, ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद नहीं आता तो वहाँ नीचे लिख सकते हैं कि सर आपका वीडियो मुझे पसंद नहीं आया, पार्ट टू वीडियो नहीं लाना, ठीक है। चलिए इतना ही कहूँगा मैं, है ना। चलिए, किसी पठन सामग्री को एक रूप में पढ़ना या पढ़ाई के रूप में जाना क्या कहलाता है? बंटित, समूह, अंतरित, इनमें से कोई नहीं। आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा। अगर मालूम नहीं है तो मैं बता दूंगा, ठीक है, मैसेज के तौर पर बता दूंगा, या फिर आप लोग watssap group में जुड़ना चाहो तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है, जाके आप जुड़ सकते हैं। एक बार मैं फिर से कहना चाहूँगा दोस्तों या मित्रों या फिर विद्यार्थियों या फिर युवाओं, अगर वीडियो आपको कैसा लगा एक बार फिर से बताइएगा। पार्ट वन वीडियो लेकर आया था एक छोटा प्रयास के साथ, ठीक है। अगर आप लोग चाहो तो पार्ट टू वीडियो में लाना चाहूँगा। अगर आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोग पार्ट टू वीडियो देखना चाहोगे, हाँ कमेंट करो जल्दी से, डिस्क्रिप्शन के नीचे कमेंट करके बताइएगा। आप लोग के लिए मैं समय दिया जा रहा है, ठीक है, एक से दो दिन। अगर आप लोग वीडियो चाहिए तो बिल्कुल कमेंट कर सकते हो या फिर watssap group में मैसेज कर सकते हो। Thanks for watching.